काशिंदु विश्विद्दाले स्थित कला संकाय राधा कृष्णन सभागार के पास दिक्षान समरों के समय चात्र चात्राओं की आन बान श्यान का अनुभो कराने वाली पगड़ी और साफा का किस तरह से अनादर किया जा रहा है ये बेचु पहुच कर देखा जा सकता है जिलादकारी पीमो कारयाल बेचु प्रशाशन को भी अवगत कराने की बात कही है बेचु के चात्र ईष्ट देव पांडे ने बताया कि दिक्षान समारों हो रहा था उस समय कला संकाय में पगड़ी और साफा के लिए बच्चे काफी दूर दूर से आ रहे थे लेकिन पग करती में सजोने के लिए काफी मेहनत करते हैं तब जाकर ये सवभाग्य मिलता है ये सभी चाद्र चात्राओं के लिए अविस्मर्ड ये रहता है वहीं सत्यवीर सिंग ने कहा कि जिस तरह से पगड़ी और साफे को खुले आसमान के नीचे फेका गया है वो धीरे धीरे खर जाय कम है उन्होंने आगे बताया कि जब दिक्षान समारों होने वाला था उससे पहले बच्चों को पगड़ी और साफा नहीं मिल रहा था जिसको लेकर हम लोगों ने वीचु सिंग द्वार पर धर्ना प्रदर्शन भी किया था परंतो उस समय ये कहतर चात्र चात्राओं को वापस कर दिया जा रहा था कि अभी हम लोगों के पास पगड़ी और साफा उपलब नहीं है इस बात की शिकायत हम लोग ऊचे इस तर पर करेंगे क्या मामला है किस तरह का आज आज पिछले तीन चार दिनों से कला संकाय प्रांगण में ओल्ड सी बिल्डिंग के बगल में आप देखेंगे कि हजारों के संख्या में साफा और उतरिया फेका हुआ है खुले आसमान के नीचे और आप सभी को याद होगा न्यूज के माध् लेकिन वो नहीं मिला था वह साफा और उतरिया है का संबान होता है उसको फ़हन के मुपाधी प्राप्त करेंगे पढ़ रहा है। लेकिन वो नहीं मिला था, वो साफा और उतरिया पैसे से सबकों मिला था, लेकिन आज वही हजारों लाखों रुपए का साफा उतरिया, जो कि पैसे से विश्विद्याले प्रसासन भी खरीदा होगा, जहां से भी खरीदा होगा, उसको खुले आस्मान के नीचे फेका है, य प्राइब की दिश्रपित्याले के निचे आज उसे प्रिका हुआ है जैसे कि कबड़ा है जो कि दन से आया हुआ है और बच्चो को भी पैसे पर देना था इसका अभी वर्तमान में विष्बत्याले का सम्मान वह रखने का जगह नहीं है उसको रोट पर रखना पड़ रहा ह और बिस्विद्याले में तमाम चीजे हैं जिनके लिए तमाम जगह जिसका कोई काम नहीं है तो यह गोर ला पर भाई कासिञसी इंदु-विश्विद्याले के में पत्रसाशन का और निंदनिय है उनके लिए घोर सर्म की बात है कि आज साफा और उतरिया प्रसासन रोट पर बाहर फेका हुआ है और इसकी जहां छुनी चाहिए कौन इसके लिए जिम्मेदार है कौन सेल पर्चेस भीभाग में था जो खरीदा जो सही समय पर दे नहीं पाया छात्रों को उपलब्द नही कि फोटो खिचवा पाएंगे हर छात्रों का यह अंदर से अंदर से रहता है कि हम साफा उतरिया समाधी में उपादी मिलेंगे और उसके घर पर रखेंगे जाके सजाग रखेंगे उनको नहीं मिल पाया क्या फिर दुबारा दे पाएंगे इसा कभी नहीं हो सकता है इसके प्रसासन को जांच करना चाहिए और उस पर जो भी उचित करवाई होना चाहिए क्योंकि आज यह साफा उतरिया सड़को फेका हुआ है जो की पैसे का है जिसको कहीं भी स्टोरूम में रखा जा सकता था फिर से री उच्छ किया जा सकता था वह विश्विद्याले का समान ह जी मेरा नाम इस्ट देव पांडे है मैं कासे इंदो विश्विद्याले का चात्र हूँ उस्ट देव जी क्या मामला है और किस तरह आप गिरोध दर्ज करा रहे हैं आज आज हम लोग दो तीन दिन से देख रहे थे कि जो साफा और पगड़ी कासे इंदो विश्विद्या कि चात्र चात्रा का एक सपना होता है बिगत पिछले तीन साल में 2021-2021 में जाकर के 22 में हमारा दिच्छान समार हुआ उस समय उतरिया और पगड़ी और साफे के लिए मारा मारी थी और हमने देखा था आप लोग की माध्यम से ही समाचार पत्रों में और टेलिवीजन में कि हमारी चात्रा हैं बहने रोते हुए जिनको पगड़ी और साफा नहीं मिल पाया था यहां से वापस गये थे उनकार सपना तूटा था और आज जब हम लोग देखे तो यहां हजारों की संख्या में हजारों की संख्या में आप कहा सकते हैं कि अब उसकी संख्या अनलिमिट है कि हमारे पास साफा और पगड़ी कमी नहीं थी अब्यवस्था की कमी थी और कासे इंदु विशुविद्याले में हमें अमेशा देखते आएं कि यहां पर किसी भी संसाधन या प्रशाधन की कमी नहीं है कि अवल अब्यवस्था मैनेजमेंट है तो कहीने कहीं यहां के जिम्यदार लोगों की जो जिम्यदारी है हमेशा उससे विफल होते रहा हैं तो हम विशुविद्याले प्रशाषन से मांग करते हैं कि इसके पीछे जो यह दुर्वस्था हुई है इसकी जाज कराई जा और इसके पीछे कौन से लोग थे जिनके वजह से छात्रों को और साफा और पट्टा नहीं मिल पाया था उनका सपना तूटा था उनके खिलाब कटोर से कटोर करवाई हो और यह जो हमारा सान है साफा और पगड़ी इसको उचित तरीकवे से डिस्पोज करने का काम किया जाए ना कि रोड पर फिक दिया जाए जिसे कि हम आने वाले रागी पानी से लगबक लगबक आधा सड़ भी चुका है और यह बड़े दुख की बात है कि वह पगड़ी और साफा जिसे हम बचा के रखते हैं आज इवन हम लोगों हम लोगों हम लोग वे जब्रेजुशन किया था हमने 2014 में यहां से तो उस समय मिला है आज भी हमने इसको बहुत सारे बच्चे एक एक नहीं था नहीं मिल पा रहा था पैसा देने के बाद भी नहीं मिल पा रहा था तो एक अई उतरिया और एक इसाफा और एक पकड़ी से तीन चाचर बच्चों ने अपनी डिगरियां लेकिन यह देखें कि हजा उस समय अशा नहीं था कि नहीं विरोध किया था क्यों नहीं है तो लोगों ने कहा कि नहीं समय कम था नहीं कर पाए संख्या बढ़ गई लेकिन आज देखे प्रसाशन की लपरवाई कि हमारे पास संख्या थी संसाधन का लेकिन उसका दुर्पयोग हुआ लोगों के उपर करवाई होती क्योंकि उनका उनकी असफलता है तो क्या आप उचे अस्तर पर उठाएंगे आज तो हम लोगों ने एक संथी पूर्ट तरीके से आप लोगों के माध्यम से विश्विद्याले प्रसाशन को शाशन को यह दिखाने का प्रयाप्न किया प्रयास क हो रहा है अगर यह उसको सही तरीके से टीकॉंपोज नहीं करते हैं उसको नहीं हटाते हैं तो आगे हम लोग एक बड़ा अंदोलन करेंगे दिश्विद्याले दिजिटल इंडिया का डिजिटल न्यू प्लाटफॉर्म लाइव वी एनेस फिचले साथ वर्षों से बनारस की सेवा में पाईए बनारस के कोने कोने की खबर निश्पक्षता के साथ लाइव वी एनेस से बनारस की ताजा तरीन खबरों के लिए प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए लाइव वी एनेस आप या फालो कीजिए लाइव वी एनेस को सोशल मीडिया पर